नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala. जी हां दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूं वेस्ट डिकंपोजर की, जिसको बनाया है गाजियाबाद के जैविक कृषि संस्थान ने। इसमें देसी गाय के जो गोबर से निकाला गया है तीन ठो बैक्टीरिया, उसी को डाल के बनाया गया है ये वेस्ट डिकम्पोजर। उसमें आपको मिलेगा तीन ठो बैक्टीरिया, जिसका मैं काम को बता देता हूँ। फर्स्ट वाले बैक्टीरिया का काम है कचड़े को डिकम्पोज करना, या मीन कचड़े को खाद के रूप में बदलना। दूसरे वाले का काम है मिट्टी को भुरभुरी बनाना, तथा तीसरे वाले बैक्टीरिया का काम है जो फसल में आप इसको छिड़कते हैं तो उसके रोग प्रतिरोधी क्षमता को बढ़ाना, जिससे कि सारे बीमारियां आपकी फसल से हो जाएंगे दूर। तो इसका बनाने का विधि जो मैं आपको बता दिया हूँ, तो मैं आज इसको इस इसको अब इसको खेत में डालने का विधि मैं आपको बताता हूँ। इसको इसका उपयोग करने का चार ठो तरीका है। पहला वाला विधि है कि आप इसको पलेवा करते टाइम पानी में इसको आप डाल दें। 200 लीटर पर एकड़ के हिसाब से आपको इसको डालना रहता है, 200 एकड़। दूसरा तरीका है इसको आप ऊपर से छिड़काव करें फसल में। और इसका तीसरा काम है कि आप इसको इसमें इसका तीसरा काम यह है कि इसको खाद या जो कचरा होता है, आपके जो ढेर होता है कचड़े या फिर फसल का अवशेष हुआ, उसमें आपको इसको छिड़क देना है। जैसे ही आप इसको कचड़े में छिड़कते हैं तो 40 से 45 दिन में पूरी तरह से खाद में कन्वर्ट कर देगा जो आप इसको बनाए हैं वो घोल को। और तथा इसका चौथा उपयोग है, इसको आप बीज उपचारित कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बीज उपचारित कर सकते हैं। तो मैं आ, आज आज आपको चारों विधि का बताता हूँ पूरे डिटेल। पहले वाले विधि से आप क्या क्या फ़ायदा होता है किसान को। जी हाँ दोस्तों, पहले वाले विधि में जब आप इसको पलेवा के टाइम डालते हैं तो जो हम जितने भी रासायनिक खादें डालते हैं तो उसमें से सिर्फ 30 या 40 परसेंट ही पौधे को मिलता है, बाकी मिट्टी में फिक्स हो जाता है। चाहे आप बात करें नाइट्रोजन की, सुपर की, जो सुपर पोटास की, ये जो तीनों चारों चीज़ हम लोग डालते हैं रासायनिक खाद, वो मिट्टी में फिक्स हो जाता है, जिससे पौधे को मिलता नहीं, जिसी के कारण उसी के कारण मिट्टी एकदम हार्ड होना शुरू हो गया, मिट्टी बहुत हार्ड लगता है। तो इसमें जो बैक्टीरिया है मिट्टी मिट्टी को भुरभुरी बनाने वाला, वो जो फिक्स हुआ रहता है मिट्टी में, उसी को ये घोलता है, या फिर आप समझो उसी को ये कन्वर्ट कर देता है खाद के रूप में। दूसरा होता है कि जैसे कुछ जड़ें या फिर कुछ फसल अवशेष वगैरह जो मिट्टी में रहता है, उसको ये कर देता है डिकम्पोज, डिकम्पोज करके उसको भी खाद के रूप में कन्वर्ट कर देता है। तो इससे आपका क्या होता है कि जो जो जड़ी वगैरह रहती है जो बाद में सड़ती हैं, उसको ये जल्दी से कर देता है और जिससे पौधे को जल्दी से मिल जाता है खाद। दूसरे जो फिक्स रहते हैं जो रासायनिक फर्टिलाइजर से, जिससे हमारा मिट्टी बहुत हार्ड हो जाता है, वो भी हो जाता है नरम। ओके, दूसरा जो तरीका मैंने आपको बताया था फसल में छिड़काव करने से, फसल में आप छिड़काव करते हैं तो आपके फसल का रोग प्रतिरोधी क्षमता को ये बढ़ा देता है, क्योंकि इसमें जो बैक्टीरिया रहते हैं वो एंजाइम्स एंजाइम्स पैदा करते हैं, जिससे फसल में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। उससे सारे तरह की बीमारी, चाहे वो फफूंद हो, बैक्टीरियल हो या फिर कोई कीड़े वगैरह भी नहीं आते हैं। बहुत से किसान ने इसका क्या है उपयोग जो बत, बताते हैं कि इससे फफूंद रोग, कीड़े वगैरह भी नहीं आते हैं, तो उससे आपको फसल में छिड़काव करना है। तीसरा विधि जो मैं आपको बताया था, जो इसको आपको डालना है आपके वेस्ट में, कचड़े में, या फिर जो पराली वगैरह बच जाता है, या फिर जो गाय के गोबर वगैरह के साथ जो पैरा वगैरह जो जिसको हम लोग बनाते हैं ढेर, जिसको सड़ने में ही लग जाता है, कम से कम मोटा मोटी आपको तीन से चार महीने उसको सड़ने में लग जाता है, गड्ढे वगैरह में डालना पड़ता है, तो उससे आपको निजात पाना है। तो इसका जो आप मल्टीप्लाई वाला जो ड्रम में जिसका आपने बना के रखा है घोल को, उसको आप में दे देना है, उसको कचड़े को पूरी तरह से भिगो देना है और उसको हल्के से नमी बनाए रखनी है उसमें कचड़े में। तो आप देखेंगे कि 40 से 45 दिन बाद वो पूरी तरह से खाद में बदल जाएगा और वो एकदम बढ़िया तरीके से खाद बन। डिकम्पोजर का चौथा उपयोग का विधि है बीज को उपचारित करना। या दोस्तों, अगर आप डिकम्पोजर से बीज को उपचारित करते हैं तो जो बीज सुप्त अवस्था में होती है तथा बीज को जर्मिनेट होने के लिए उसको कुछ जर्मिनेट होने के लिए उसमें एंजाइम्स की ज़रूरत पड़ती है, तो इसके इसमें अगर आप उपचारित कर देते हैं तो बीज जल्दी जर्मिनेशन होता है तथा लगभग 95 परसेंट तक जर्मिनेशन आते हैं बीज के, जो बहुत कम आते थे वो भी जर्मिनेशन हो जाए। ओके, इसको, इसका मैं आपको विधि बता दूं कि बीज को आपको कैसे करना है उपचारित। तो सबसे पहले आपको डिकम्पोजर जो आप ड्रम में बना के रखे हैं, पानी को लेना है, बीज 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 जो भी है आपको उसमें आपको मिक्स कर देना है और मोटा मोटी 20 से 25 मिनट तक आप इसको हल्का से सुखा के रखना है। 20 से 25 मिनट बाद आप इसका कर सकते हैं बुआई, जिससे आपका जर्मिनेशन है वो बहुत ज़्यादा होगा। जर्मिनेशन तो बहुत अच्छी होती है, बहुत से किसानों ने करके देखा है, मेरे को बता रहे थे कि उपचारित बीज का जर्मिनेशन बहुत ज़्यादा होता है डिकम्पोजर से। तो फिर जैसे कि मैंने आपको बता दिया इसके जो चार उपयोग करने का तरीका। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप इसको मिट्टी में डालते हैं तो उसका कार्बन को ये बढ़ा देता है। कार्बन कार्बन जब इसमें बढ़ा देता है तो जैसे कि आप देखोगे सामान्य मिट्टी में आप देखोगे कार्बन पॉइंट फाइव से लेके अधिक से अधिक वन तक रहता है। बहुत से जो किसान जैविक खेती करते हैं उनके में रहता है कार्बन का परसेंट एक, नहीं तो फिर पॉइंट में ही मिलता है आपको कार्बन का परसेंट। तो ये जो है मिट्टी को कर देता है बहुत अच्छा से उपजाऊ। ओके, जैसे ही आप इसमें दो पानी आप चलाते हैं इसको, तो आप देखेंगे कि आपके खेत में केंचुआ आना शुरू हो जाएंगे। अगर आप ज़्यादा फर्टिलाइज़र का उपयोग किए हैं, ज़्यादा केमिकल करते हैं, तो आपको दो से पाँच पानी के बाद तो लगभग केंचुआ आना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो मिट्टी में जितने भी फिक्स तत्व रहते हैं जो एक्चुअल में घुलते नहीं है, उसको ये जब घोल देते हैं तो केंचुओं केंचुओं के लिए खाने का ये मिल जाता है, तो केंचुआ आना शुरू हो जाता है। तो आपको पांचवा पानी के बाद आपकी मिट्टी हो जाएगी पूरी तरह से भुरभुरी हो जाएगा तथा केंचुए भी, केंचुए की भी मात्रा बढ़ जाती है, क्योंकि कार्बन की मात्रा बढ़ेगी तो ऑब्वियसली केंचुए की भी मात्रा बढ़ जाएगी। तो इसका आपको जो दिखेगा असर मैं आपको बताता हूँ। इसमें इसको यूज़ करने के बाद आपको फसल में क्या क्या असर दिखेगा मैं आपको बताता हूँ। तो जो बीज के उपचारित करने के बाद तो इसका अंकुरण बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा अंकुरण अंकुरण जो इसकी क्षमता जो कम होती थी वो बढ़ जाएगा। उसमें इसका फुटाव ज़्यादा होगा, जैसे कि आप इसको धान वगैरह में यूज़ करते हैं या फिर गेहूं वगैरह में उपयोग करते हैं तो उसका फुटाव बढ़ जाएगा। इसमें तीसरी चीज़ होती है जो आप जैसे फूल फल वाली सब्जियों में जैसे आप डालते हैं तो उसका फूल की संख्या बढ़ जाएगी, फ्रूट सीड जो फल फल है वो भी बढ़ जाएगा तथा दाने जो उसका फल थोड़ा बड़ा साइज में आएगा। और आप इसको गेहूं धान में उपयोग करेंगे तो उसके जो दाने में मस्त हल्का सा चमक आ जाएगी, है ना, पूरी ज़मीन को बदल देगा। तथा इसमें इसमें जो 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 उसके पीएच वगैरह रहता है, मिट्टी के पीएच वगैरह जैसे आपने सुने होंगे, तो उसको पूरी तरह से सामान्य कर देगा। जैसे आपका मिट्टी ज़्यादा क्षारीय है तो उसको ये जैसे कि पीएच मान सात जिसका होता है वो सामान्य रहता है, तो ये पीएच भी मान को लगभग सामान्य कर देता है। आपका फूल फल में बहुत अच्छी क्वालिटी के फूल फल आते हैं, क्योंकि देखिए सारा सारा तो, तो रहता है मिट्टी मिट्टी अगर आपका रहेगा अच्छा, उसमें केंचुए रहेंगे, सेकंड आपके पौधे में बीमार नहीं होगा, तो ऑब्वियसली आपके फल बहुत अच्छे आने वाले हैं तथा मार्केट में अच्छे रेट मिलने वाले हैं। फूल फल बहुत और फूल लेक्चर में जो झड़ने का जो प्रॉब्लम आती है मिर्च वगैरह में जैसे आपने देखा होगा, तो वो फूल फल झड़ना भी लगभग बंद ही हो जाएगा तथा उसमें चमक आ जाएगी। प्लस एक्चुअल में जैसे अब मिर्च हो या फिर जैसे आप दाने वगैरह भी देखे होंगे गेहूं वगैरह के, उसमें एक अलग से चमक आती है, क्योंकि चमक आना जरूरी है, क्योंकि मिट्टी हो जाएगी पूरी तरह से भुरभुरी, केंचुआ ज़्यादा आ जाएंगे, रोग भी नहीं होगा आपके पौधे में। तो कुल मिला के इसको आपको छिड़क इसको आपको छिड़कना भी है और मिट्टी में भी डालना है। तो मल्टीप्लाई करने के लिए तो आपने सिंगल बॉटल लेना है, उसको आपको बार बार मल्टीप्लाई करते रहना है, बीस बीस लीटर आपको बचा देना है और उसके बाद बाकी को खेत में डाल देना है। ओके, जैसे आप इसको छिड़कने हैं तो मैं इसके छिड़कने का विधि बता दूं। अगर आपके पौधे छोटे हैं, छोटे कहने का मतलब लगभग 20 से 25 दिन के अगर आपके पौधे हैं तो आपको 30 ही परसेंट इसको लेना है। कहने का मतलब अगर आपका 15 लीटर का टंकी है तो उसमें 5 लीटर डिकम्पोजर लीजिए और 10 लीटर आप उसमें सादा पानी मिला दीजिए। और आपके पौधे जैसे बढ़ गए हैं तो आप इसमें 70 से 80 परसेंट ले सकते हैं। कहना लीटर का है तो उसमें आप 10 से 12 लीटर इसको ले लीजिए और बाकी 3-4 लीटर आपको मिला देना है सादा पानी। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप इसका छिड़काव करते हैं तो छिड़कते समय इसमें कुछ भी चीज़ आपको मिलाना नहीं है, केमिकल वगैरह बिल्कुल नहीं मिलाना है, कीटनाशक वगैरह ना कि खरपतवार से कुछ भी आपको इसमें मिलाना नहीं है। अगर आपको ज़रूरत ही पड़ती है छिड़कने की तो वैसे तो इसको आप हर न हफ्ते छिड़कोगे तो आपको छिड़कने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी जैसे कि आपको ज़रूरत पड़ ही जाती है तो उसको आप अलग से छिड़किए, इसके साथ आपको मिलाना नहीं है। डिकम्पोजर को आपको सिर्फ अकेला सिंगल ही इसका उपयोग करना है, चाहे आप इसको छिड़कना भी है या फिर खेत में डालिए, बीज उपचार करिए, तो एक तरह से किसान के लिए वरदान है, बहुत सस्ता चीज़ है। गवर्नमेंट की संस्था जैविक कृषि संस्थान ने बहुत अच्छा चीज़ निकाला है, किसानों के लिए बहुत बेहतर चीज़ है। आप भी इसको मंगाइए, गवर्नमेंट संस्थान का है, गवर्नमेंट का है। इसको आपको मंगाने के लिए पोस्टल ऑर्डर करनी पड़ेगी पोस्ट ऑफिस से। तो अगर आपको मंगाने के तरीके के लिए भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं इसका जो मंगाने का तरीका है मैं उसका पूरा डिटेल वीडियो बना के ही बता सकता हूँ। तो नीचे आप जाइए कमेंट में, वहाँ पर आपको आपने बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, तथा अगर इसको मंगाने का भी आपको वीडियो चाहिए तो नीचे में लिख दीजिए, मैं आपको नेक्स्ट टाइम जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा तो इसको मंगाने के तरीके के बारे में मैं आपको पूरी तरह से वीडियो बना के बता दूंगा। और जी हाँ, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। उसके बाद जो बेल वाला आइकन होता है उसको आपको प्रेस कर देना है ताकि जब भी खेती से संबंधित नया वाला वीडियो डाले तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये वाले चैनल को करिए सब्सक्राइब और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।